नमस्कार दोस्तों, मैं अपना YouTube channel all about cricket में आप सबको स्वागत करता हूं। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कल होने वाला मैच इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के बारे में। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। team india ऑस्ट्रेलिया में t20worldcup खेलने गई है। इस टीम के साथ कई प्रमुख खिलाड़ी चोट के चलते नहीं जा सके। इस मैच में स्टार ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा और स्टार बॉलर जसप्रीत बुमराह भी शामिल है। भारत ने पहले वार्म अप मैच में ऑस्ट्रेलिया को छः रन से हराया था। इसमें भारत की ओर से केएल राहुल, सूर्यकुमार यादव ने कमाल की बैटिंग की और भारत का दूसरा वार्म अप मैच भी बारिश के चलते धुल गया था। दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा team india के पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, जो कि इस मैच में खेल सकते हैं। भारत के टॉप ऑर्डर बल्लेबाज केएल राहुल, rohit शर्मा और virat कोहली रहेंगे। virat कोहली शाहीन अफरीदी के खिलाफ कैसे बैटिंग करते हैं, ये देखने लायक होगा। और middle order batsman Suryakumar Yadav, Hardik Pandya और मेरे हिसाब से दिनेश कार्तिक खेल सकते हैं, क्योंकि आप सबने देखा होगा वार्म अप मैच में ऋषभ पंत को चांस नहीं मिला था। Team india management Dinesh Karthik को लेके थोड़ा पॉजिटिव है, तो मेरे हिसाब से दिनेश कार्तिक ही खेलेंगे। इस मैच का रिजल्ट हार्दिक पांड्या के ऑलराउंडर परफॉर्मेंस के ऊपर थोड़ा ज़्यादा निर्भर करेगा। जडेजा की चोटिल के चलते team india management अक्षर पटेल को रिप्लेस कर सकते हैं, जो कि सही है। अगर टीम में अश्विन को जगह मिलती है तो team india के बैटिंग लाइनअप थोड़ा ज़्यादा मजबूत दिखेगा, जो कि आखिर में भी बैटिंग कर सकते हैं। और बाकी के तीन गेंदबाज मोहम्मद शमी, भुवनेश्वर कुमार और अर्शदीप सिंह होंगे। काफ़ी सोच रहे होंगे कि हर्षल पटेल को अर्शदीप के जगह टीम खिला सकता है, लेकिन मैं पर्सनली अर्शदीप को रिकमेंड करूंगा, क्योंकि वो लेफ्ट आर्मर बॉलर है और उनके पास थोड़ा ज़्यादा गति और बाउंस के साथ यॉर्कर भी डाल सकते हैं। दोस्तों, ये रहा मेरा भारत का प्लेइंग इलेवन pakistan के खिलाफ। अगर आप किसी भी बैटिंग आप यूज करते हैं, आप सूर्या को कैप्टन ले सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जय हिंद।